नमस्कार, हिंदुस्तान न्यूज़ डेली में आप सभी का स्वागत है। देश में जारी कोरोना संकट के बीच कई राज्य सरकारों ने अपनी सीमाएं सील कर रखी है। इसी बीच दिल्ली से सटे Haryana के सभी बॉर्डर को मंगलवार को सील कर दिया जाएगा। सिर्फ पास धारकों को ही आने जाने की इजाजत होगी। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। कोरोना के फैलाव को देखते हुए Haryana पहले से पहले से ही दो अन्य सीमाओं सोनीपत और झज्जर को सील कर, कर चुका है। अधिकारियों ने बताया कि शहरों के बीच यात्रा करने वालों को मंगलवार को मंगलवार से पास की आवश्यकता होगी। यहां तक कि स्वास्थ्य कर्मियों, मीडिया कर्मियों और अवश्य सेवाएं प्रदान करने वालों को पास की जरूरत होगी। बता दें कि कोरोना के बढ़ते कहर के बीच हाल ही में उत्तर प्रदेश के नोएडा और गाजियाबाद में भी इसी तरह के प्रतिबंध लागू किए गए थे। Haryana के पुलिस प्रमुख मनोज यादव ने कहा, अभी तक हमने केवल दिल्ली से लगे सोनीपत और झज्जर की सीमाओं को सील किया था, लेकिन अब गुड़गांव और फरीदाबाद की सीमाएं को भी सील करने का फैसला लिया गया है। बता दें कि Haryana के स्वास्थ्य मंत्री बता दें कि Haryana के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने न्यूज एजेंसियों के साथ बात करते हुए कहा था कि दिल्ली सरकार को Haryana के उन लोगों के लिए रहने की व्यवस्था करनी चाहिए जो राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में काम कर रहे हैं और हर दिन आवाजाही करते हैं। उन्होंने कहा कि वैसे लोग कोरोना वाहक बन गए हैं। Haryana सरकार के मंत्री ने साथ ही कहा, पहले भी तबलीगी जमात के कई सदस्य दिल्ली से आए और उनसे उनमें से 120 कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। Haryana ने उनका इलाज करवाया। अब दिल्ली में काम करने वाले लेकिन Haryana में रहने वाले बहुत से लोग पास का उपयोग कर रहे हैं, वे कोरोना वाहक बन गए हैं। अनिल विज ने कहा कि सोनीपत में लगभग नौ रोगी पाए गए हैं जो दिल्ली से संक्रमित हुए हैं। पानीपत में एक पुलिस अधिकारी संक्रमित हो गए। दिल्ली पुलिस के साथ काम करने वाले एक सिपाही की बहन उससे संक्रमित हो गई। फिर पूरे परिवार ने कोविड 19 का शिकार हो गया। विज ने कहा कि हम लोग समालखा पुलिस स्टेशन में क्वारंटाइन की शुरुआत कर रहे हैं, इसलिए मैं दिल्ली में दिल्ली इसलिए मैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से दिल्ली में काम करने वालों के लिए आवास की व्यवस्था करने की अपील करता हूं। इस खबर में बस इतना ही। ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।